आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेधन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा टैली की इस वीडियो सिरीज के आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे कि सोंस डॉक्यूमेंट्स क्या हैं और टैली में इनका क्या उप्योग है इसके पहले वाले वीडियो में आपने लेजर्स में डिस्प्ले तथा ओल्टर आप्शन के साथ ही किसी लेजर को डिलीट करने के बारे में जाना था आईए अब आगे चलते हैं अभी तक हमने टैली की कुछ वीडियो में जो बताया उसमें मुख्य है नई कंपनी और लिजर्स बनाना अब इसके बाद सबसे महतुपूर्ण काम है ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करने का अकाउंटिंग के प्रोसेस में सबसे पहले आपको ट्रांजेक्शन्स पहचानना होते हैं और उसके बाद उन्हें रिकॉर्ड करना होता है ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करने के लिए कुछ आधार चाहिए होते हैं जिनसे ये सिद्ध हो सके कि ट्रांजेक्शन हुआ है यानि ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करने के लिए हमें कुछ प्रमान की जरुरत होती है और ये ब्रमाण ही source documents कहलाते हैं सररशम्तों में कह सकते हैं कि source documents की जरूरत हमें व्यवसाय या व्यापार में transaction की सबूत के रूप में होती है और इनी के आधार पर tally में transactions record किये जाते हैं इन documents में transaction से संबंदे details होती हैं जैसे लेंदेन की तारीख, उससे जुड़ी पार्टियों, सामान, राशी, आधी का विवरन इत्यादी तो आईए देखते हैं कि tally में transaction record करने के लिए कौन से source documents की जरूरत होती है इन में सबसे पहले है बिल या invoice जब कोई व्यापारी किसी खरीदार को उधार माल बेचता है तो वो sales invoice बनाता है नमूनी के लिए हम आपको एक बिल दिखा रहे हैं इसमें खरीदार का नाम, पता, जो माल बेचा है, उसकी details, उसका amount और payment condition इत्यारे लिखी होती है खरीदार के लिए ये खरीदी का सबूत है और इसके आधार पर वो अपने यहाँ उधार खरीदी का transaction record करता है दूसरा है cash memo या cash invoice जब कोई व्यापारी किसी खरीदार को नकद माल बेचता है तो वो cash memo या cash invoice बनाता है नमुने के लिए हम आपको एक cash memo दिखा रहे हैं इसमें कई बार खरीदार का नाम और पता होता है और कई बार नहीं उसके इस्थान पर सिर्फ cash लिखा होता है साथ ही जो माल बेचा जाता है उसकी पूरी detail उसका amount त्यादी लिखा होता है खरीदार के लिए ये नकद खरीदी का सबूत है इसके आधार पर वो अपने यहां नकद खरीदी का transaction record करता है तीसरे document है receipt यानी receipt जब कोई खरीदार उधार माल खरीदता है और फिर बाद में उस माल का भुकतान करता है तब भुकतान प्राप्त करने वाला यानी supplier उसे एक receipt देता है जिसमें रसीद की तारीख, खरीदार की details, amount और वो payment किस संदर्ब में प्राप्त हुआ है उसकी details होती है नमूनी के लिए हम आपको एक receipt दिखा रहे हैं खरीदार के लिए ये receipt भुकतान किया गया है इसका सबूत है और वो इसके आधार पर अपने यहाँ payment का transaction record करता है अगला document है check जब कोई खरीदार उधार माल खरीदता है और वो उस माल का भुकतान bank के check द्वारा करता है तो इस check की details के आधार पर इस transaction को खरीदार और supplier दोनों अपनी पुस्तकों में record करते हैं चेक से जो भी लिन दिन होता है वो bank के माध्यम से होता है और bank statement में उस check का विवरेंट दिखा जा सकता है नमूने के लिए हम आपको एक check दिखा रही हैं नेक्स्ट है credit note जब कोई खरीदार खरीदा हुआ माल supplier को पूरा या आंशिक रूप से वापस करता है तो supplier उस transaction को record करने के लिए अपने यहां credit note बनाता है और यही credit note माल वापस प्राप्त हुआ इसके सबूत के रूप में खरीदार को देता है इसे तरह कई बार खरीदार माल से संबंधित कोई शिकायत करता है तो supplier खरीदार को कुछ चूट प्रदान करता है और इस चूट के लिए भी supplier credit note बना कर खरीदार को देता है credit note में खरीदार की details के साथ ही माल की details या चूट का कारण और amount लिखा जाता है इसके बाद है debit note जब कोई खरीदार खरीदा हुआ माल सप्लायर को पूरा या अंशिक रूप से वापस करता है तो खरीदार इस वापसी के transaction को अपने यहां record करने के लिए debit note बनाता है साथ ही वो जो माल वापस कर रहा है उसके साथ ये debit note supplier को भी भीशता है कई बार खरीदार जब supplier को माल खराब होने की शिकायत करता है और supplier उस नुकसान की भरपाई के लिए कोई amount निशित करता है तो उसके लिए भी खरीदार अपने यहां debit note बनाता है और supplier को भी भीशता है debit note में supplier की details के साथ माल की details या छोट का कारण और amount भी लिखा होता है वास्तों में debit note और credit note एक दूसरे के पूरक है खरीदार के लिए जो debit note है वो supplier के लिए credit note है और इसी तरह यदे किसी कारण से supplier debit note इशू करता है तो वो खरीदार के लिए credit note होता है GST law आने के बाद अब debit note और credit note में वो सभी details देना जरूरी है जो आप invoice में देते हैं इस वीडियो सिरीज में आगे हम debit note और credit note को अच्छे से समझाएंगे अगला document है voucher voucher accounting द्वारा बनाया जाता है और उस पर व्यापार या website के स्वामी या जो भी जवाबदार व्यक्ति है उसके sign करवाए जाते हैं इससे यह confirm होता है कि sign करने वाले को voucher के पूरे विवरंड की जानकारी है voucher में जिसे भुक्तान किया गया है उसकी details किस कारण से भुक्तान किया गया है उसकी details और amount की details होती है तो अभी आपने देखा कि source documents क्या हैं और यह कितने प्रकार के होते हैं साथ ही आपने यह भी जाना कि बगेर source document के आप टैली में transaction record नहीं कर सकती इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टैली में transaction record करने के लिए vouchers क्या होते हैं और किस voucher का उप्योग किस तरह के transaction के लिए किया जाता है